यूर्ज, कैसे हैं आप सब? मैं हूँ नताशा, आप सब का स्वागत है. मेरे चैनल Facts with Natasha आज मैं बताने बाली हूँ कुछ बहुत अनोखे Facts को क्या आप जानते हैं आर्थ में सबसे पहले Diamonds कहा पर मिलते थे? क्या आपने कभी सोचा है कि कार्ज से स्पेस में जाने के लिए कितना टाइम लगेगा आपने कभी सुना है कि कोई एनिमल शहर का मेयर भी हो सकता है आज मैं कुछ ऐसे ही अनोखे और इंटरिस्टिंग फैक्ट्स को बताऊंगी ये facts जानने के लिए वीडियो को एंट तक जरूर देखना हम सभी जानते हैं कि डॉक्टर्स के handwriting बहुत खराब होते हैं पर क्या आप ये जानते हैं कि दुनिया में हर साल करीब 7000 लोग डॉक्टर्स के खराब handwriting की वज़े से मर जाते हैं डाइमांड्स बहुती खुबसूरत होते हैं और दुनिया भर में इसे बहुती एक्सपेंसिब माना जाता है पर क्या आप ये जानते हैं दुनिया में सबसे पहले डाइमांड्स कहाँ पर मिलता था आज से करीब 2500 साल पहले क्रिशनर रिवर जो की साउथ सेंट्रल इंडिया में है इस नदी के ध्वीप में पाया जाता था और उस समय पूरे डाइमांड्स मार्केट इंडिया के अंडर था इसके भी करीब 2200 साल बाद ब्रजील और साउथ आफ्रिका में डाइमांड्स मिलना शुरू हुआ ये फैक्स बहुती स्ट्रेंज है और भयानक भी अगर किसी इनसान का सर कट कर उसके सरीर से अलग कर दिया जाए तो उसका सर 20 सेकेंड्स तक कॉंशियस यानि की सचेत रहता है क्या आपने कभी सुना है कि कोई एनिमल शहर का मेर भी हो सकता है 1997 में अलास्का के एक शहर तालकेतना में एक ओरेंज कलर का कैट जिसका नाम था स्टब्स वहां के मेर बने शहर का जनिसंख्या इतना कम था कि कोई इनसान मेर के पत के लिए काबिल नहीं था और वो कैट बहुत ही पॉपुलर था उसके बिहेवियर के लिए और जो भी टूरिस्ट उस शहर में घूमने के लिए जाता था का सरक पर विलकम करता था पूरे दुनिया में उस कैट को बहुत ही पसंद किया जाता था 2000 में वो कैट फिर से मेर बना और 2017 में उसके मरने तक शहर का मेर बना रहा क्या आपने कभी सोचा है कार से स्पेस में जाने के लिए कितना टाइम लगेगा एस्ट्रोनमर फ्रेड हुएली ने रिसर्च करके प्रूप किया कि अगर कार को 60 माइल पर आवार के स्प्रीड में आसमान की तरफ ड्राइब किया जाए तो एक घंटे में हम लोग स्पेस पर पहुँच जाएंगे ये फैक्ट्स तो बहुत ही गजब का है अब बारी है एक पोनस फैक्ट्स की प्राचीन ग्रीस और रोम के डॉक्टर्स मकडी के जाल को बैंडिज बना कर यूज करते थे उन लोगों का मानना था कि मकडी के जाल में जो नैचरल एंटिसेप्टिक और नैचरल एंटिफंगल प्रापर्टीज है वो इन्फेक्शन्स को रोक सकते हैं मकडी के जाल में है विटमिन के जो बलाट को जमने में मदद करता है तो गाइज आज के ये फैक्ट्स जानकर आप लोगों को कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताए और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग फैक्ट्स जानने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करे